हेलो दोस्तों, आज का नाश्ता हम गेहूं के आटे और आलू से बनाने वाले हैं। तो नाश्ता पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। तो बहुत ही जल्दी ये नाश्ता बनके तैयार हो जाता है और घर की चीज़ों से हम इसे बनाने वाले हैं। तो ये बाउल में हम आधा कप गेहूँ का आटा डाल लेंगे और उसके बाद इसमें एक चम्मच बेसन डाल लेंगे। तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है बेसन से और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद थोड़ा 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 पानी डाल के और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो कोई भी गुठली ना रहे, एकदम स्मूथ सा घोल हमें इसका बनाना है। तो इसलिए पानी थोड़ा थोड़ा करके ही डालेगा और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए चम्मच से ऐसे मसलते हुए एकदम बढ़िया सा घोल बन जाएगा। तो पानी हम थोड़ा थोड़ा करके ही डालते हैं और इसका एक घोल तैयार कर लेते हैं। तो ये आप देखिए, बिल्कुल हमने फेंट के अच्छे से बिल्कुल स्मूथ सा घोल तैयार कर दिया है। इसे 10 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। और ये हमने थोड़ी उबले हुए आलू लिए हैं। तो ये आलू अच्छे से उबले हुए हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, चाकू ले लेंगे और इसे आलू को मोटे मोटे पीस में ऐसे करके कट कर लेंगे। तो ज़्यादा मोटे भी नहीं रखेंगे और ज़्यादा बारीक भी नहीं तो इसको ऐसे ही कट कर लेंगे सारे आलू को। तो ये आप देखिए, हमने सारे आलू को बिल्कुल कट कर लिया है। उसके बाद हम इसे रख देते हैं और जो हमने आटे का घोल बनाया था वो हम ले लेंगे। तो ये आप देखिए, घोल बिल्कुल हमारा अच्छे से सेट हो गया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें कुछ चीज़ें ऐड कर लेंगे। तो नमक डाल लेंगे स्वाद के अनुसार और थोड़ा सा एक चुटकी हल्दी पाउडर डाल लेंगे, थोड़ा सा अजवाइन डाल लेंगे। तो जो भी मसाले आपको पसंद हो आप डाल सकते हैं। थोड़ा सा साबुत जीरा पाउडर डाल लेंगे और थोड़ा सा गरम मसाला डाल लेंगे। थोड़ा सा हम चाट मसाला इसमें डाल लेंगे और उसके बाद ये थोड़ा सा हम चिली फ्लेक्स डाल रहे हैं। अगर आप नहीं खाते हो तो आप लाल मिर्ची पाउडर या हरी मिर्ची आप डाल सकते हैं। थोड़ा धनिया की पत्तियाँ डाल लेंगे और उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऐसे करके अच्छे एकदम फेंटते हुए बढ़िया सा मिक्स कर लेंगे। तो ये आप देखिए ऐसे करके तो एकदम बढ़िया सा ये मिक्स हो जाएगा। ऐसे करके आटे में जितने भी मसाले हमने डाले हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। तो ये आप देखिए, तो हल्का सा ये क्या है कि थोड़ा गाढ़ा सा लग रहा है, तो हल्का सा पानी, एक चम्मच पानी हम और डाल के और इसको फिर से थोड़ा फेंट लेंगे ऐसे करके।
तो ये आप देखिए, बिल्कुल ऐसे ही घोल हमें चाहिए। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो आलू हमने उबले हुए कट करे थे, उसको ले लेंगे और उसको इसमें डाल के और इसे अच्छे से ऐसे करके कोटिंग कर लेंगे। तो बहुत ही बढ़िया बनता है, आप ऐसे करके बनाएँगे और गेहूँ के आटे से है तो बहुत ही अच्छा रहता है। इधर हमने तेल गरम करने रख दिया था और एक एक करके ये जितने भी इसमें आए उतने हमने डाल दिए हैं। थोड़ी देर इसे बिल्कुल नहीं छेड़ेंगे थोड़ा थोड़ा तेल इसके ऊपर डाल देंगे तो ऊपर से भी अच्छे से सीख जाएँगे। ऐसे करके और एकदम बढ़िया सा करारे से बनेंगे। तो थोड़ी देर तक हम इसके ऊपर तेल डालते रहेंगे। अगर वीडियो थोड़ा भी पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये आप देखिए, उसके बाद हम क्या करेंगे, इसे पलट लेंगे ऐसे करके। तो देखिए आप कितना बढ़िया सा करारा सा लग रहा है। तो ऐसे ही करके और उलट पलट करके दो तीन बार और इसे अच्छा सा करारा कर लेंगे। तो ऐसे ही सबको पलट लेते हैं। तो दिखने में ही इतने टेस्टी लग रहे हैं, खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो एक बार आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा और ऐसे ही उलट पलट कर लेंगे दो चार बार तो बहुत ही करारे करारे बन जाएँगे। और आलू भी उबले हुए हैं इसमें, तो इसमें कोई भी आलू भी कच्चा नहीं रहने वाला है। अगर आप कच्चे आलू से बनाएं तो फिर आप पतले पतले ही काटेगा। हमने थोड़ी मोटे इसलिए काटे हैं क्योंकि वो उबले हुए आलू हैं। तो ऐसे करके और ये आप देखिए कितने करारे से बन गए हैं। तो ये आप देखिए बन के बिल्कुल तैयार हो गए हैं। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। जो हमारे पास बचे हुए हैं उसको भी हम ऐसे ही बना लेंगे। तो कभी भी आपको कुछ चटपटा या कुछ टेस्टी सा खाने का मन करे तो आप इस तरीके से पाँच मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा। तो ये आप देखें, हम तोड़ के दिखाते हैं। तो एकदम बढ़िया सा आप दिखने में ही कितना बढ़िया लग रहा है, खाने में तो बहुत ही टेस्टी होता है। तो एक बार आप बना के ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो इसे चटनी या फिर सॉस के साथ या फिर ऐसे ही भी खा सकते हैं। Thank you.